है हाई अब दिवान दिस इस गॉर्व सिगाडिया वेलकम यू अलिन दिस सीरीज ऑफ पाइथन वे नौ वी नीड तो स्टार्ट विद दस्लाइस ऑपरेटर देखिए अभी मैंने पिछली क्लास में आपको स्ट्रिंग के बेसिक्स बताये थे और स्लाइस ऑपरेटर क्या होत इसको मैं सिंगल कोट्स में डाल सकता हूं डबल कोट्स में डाल सकता हूं और ट्रिपल कोट्स में डाल सकता हूं यह मैंने आपको बताया था मैं यहाँ पर हम लोग को डबल कोट्स की आदत होती है मैं एक्जम प्रोग्रामिंग लेंविज में डबल कोट्स यूज की जात data type है string data type है ठीक है अगर मैं पूछूँगा type of s तो वो जाएगा class str ठीक है तो अब यहाँ पे इसका थोड़ा सा अपन पोस्ट माटम करते हैं ठीक है देखो जब जब मैंने लिखा s equals to goraf ठीक है ना s equals to goraf तो क्या होगा मैंने लिखा s equals to double codes के अंदर goraf ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा सबसे पहले तो goraf memory के अंदर कहीं लिखा जाएगा इस टाइप से जी ए यू आर ए वी ठीक है और s बनेगा एक object reference जो इसको point करेगा इसके बारे में थोड़ी चीज़ें आपको समझा चुका हूँ अगर आपको एस वाली चीज़ समझ में नहीं आ रही तो इसको भी आप छोड़ दीजिए यह समझ दीजिए गौरफ हमारा memory में कहीं बन गया है अब maximum programming languages के अंदर हमने पढ़ा हुआ आपको आपको थोड़ी आपको थोड़ी पर बताऊंगा लेकिन एक एक जांपल के लिए अगर मैं कुछ चीज़ में प्रिंट करूँ तो आप मुझे बताईए क्या आएगा प्रिंट करूँ में एस ओफ जीरो क्या एक आंसर देखिए एस और यह लगे स्क्वेर ब्रेकेट स्क्वेर ब्रेकेट के अंदर लिखा जीरो मतलब एस के जीरोत इंडेक्स पर क्या अगर मैं एस ओफ टू प्रिंट करूँगा कितना आजाएगा बताईए यू है ना अगर मैं एस ओफ फॉर प्रिंट करूँगा कितना आजाएगा ए और एस ओफ फाइफ प्रिंट करूँगा कितना आजाएगा वी है ना अच्छा बताईए अगर मैं एस ओफ सिक्स को प्र 6 index पर यहां पर क्या है तो 6 index तो ही नहीं तो यहां पर error आएगा क्या error आएगा कि index out of bounds मतलब index जो है हो आप जाद access करने की सोच रहे हो जबकि उत्तने index तो आपके में ही नहीं तो s of 6 में क्या आएगा error आएगा यहां पर एक error आएगा ठीक है में सब आपको next video के इंतर चला के बताऊँगा slice operator भी पूरा बताऊँगा ठीक है slice operator भी तो मैंने शुरूई नहीं किया आप समझ रहे है s of 6 यहां पर नहीं है ठीक है तो यहां पर s of 6 नहीं है तो आपने बोला s of 6 करने थे तो error आएगा अच्छा एक सवाल और चलिए मैंने बोला s of 10 क्या आएगा बताइए सोचिए क्या आएगा s of 10 error आएगा यहां पर भी क्यों क्योंकि s of 10 एक्जिस्ट ही नहीं करता है s of 10 एक्जिस्ट ही नहीं करता है आप उसको access करने की बात कर रहे हो यहां पर error आएगा चलिए अब एक question और पूछता हूँ इसका answer बताइए मैंने बोला print of minus 1 print of minus 1 मतलब print of minus 1 का मतलब print of print s of minus 1 ठीक है चलिए s of minus 1 minus 1 index पर क्या है वो print करने की सोच रहा हूँ यहां पर कही minus 1 index दिख रही है 0 1 2 3 4 इसमें क्या आगया s of 6 7 जैसी आपने error s of 10 क्या आगया error similarly s of minus 1 में भी क्या जाएगा error लेकिन ऐसा नहीं होगा error नहीं आएगा output पता क्या आएगा output आएगा V print हो जाएगा अब बोलेंगे सब्सक्राइब यह क्या हुआ यह कौन सी नहीं चीज यहां पर शुरू हो गई minus 1 तो यहां पर कहीं दिखी नहीं रहा है minus 1 पर V कैसे आ गया यह कैसे पॉसिबल है देखी यह पॉसिबल है आई होप कि आपको यह चीज समझ में आ रही है मैं इसको मिटा रहूं और आपको जो चीज समझाना चाहरू वह बहुत समझारों मैं ठीक है यह यहां पर पाइधन में क्या होता है आफ़ पाइधन में क्या होता है कि इंडे गया होते था रहते यह होते दोनों तरफ से इंडेक्स झांवर होते हैं यहां ज Subbl 누가 होते जो यह मैशे घ्रोप यह सक million यह О recordings होताना बहौर माइनस 6 देखा आपने यहां पर द 카메section करना बहुत बन बन जाता है क्यूंकि यहां डूलेंगों ही होते है थीजह बहुत आप बताईये स Здесь कर आएगा भी S of minus 2 print करेंगे हम तो क्या आएगा बताइए A similarly S of minus 6 print करेंगे तो क्या आएगा minus 6 G समझ में आ रहा है आपको दोनों साइट से index number होते है Python के अंदर दोनों साइट से index number होते है strings के अंदर ठीक है जैसे अपन array पढ़ते हैं उसी type से ही उसी type से ही यह string जैसे character array आपन C में पढ़ते हैं चलिए वो छोड़ दी हमारे काम करनी है आप यह देख लिए दोनों साइट से index number होते है 0,2 इस साइट से होंगे और minus 1 से यहां से होंगे याद रखिए कि यहाँ पर 0 नहीं होता यहाँ minus 1 से start होते हैं और इस type से जाते है चलिए अब एक question मैं आपसे पूछता हूँ इसका answer सभी लोग comment box से अंदर लिखके बताएंगे कि यहाँ पर output क्या आएगा ठीक है चलिए तो मेरा question आपसे है कि मैंने यहाँ पर लिखा S equals to Python ठीक है S equals to Python अब मैं print कर रहा हूँ S of 0 S of 4 S of minus 2 S of 10 S of minus 5 S of minus 10 सभी लोग इनका answer comment box के अंदर लिखके बताएंगे कि किसका answer क्या होगा यह रही string Python S of 0 S of 4 minus 2 10 minus 5 और minus 10 यह सारी चीज़े प्रिंट करके बताएं I hope कि आपको यह चीज़ समझ में आ गई है कि Python में दोनों साइट से index number होते है I hope कि आपको यह वीडियो बहुत अची लगी है और आपको बिलको अच्छे समझ में आगे कि index number दोनों साइट से होते है Python में एक positive side जो इस साइट से होते है left to right और एक negative side जो होते है right to left In the next video I will talk about the slice operator Okay, slice operator से पहले यह चीज जानना आपको ज़रूरी थी इसलिए मैं इस वीडियो में यह चीज कवर की है Next video में मैं स्टाट करूँगा slice operator से I hope that you enjoyed this lecture Like the video and subscribe the channel to get further notification of the videos This is Gaurav Tewari I will see you in the next video Take care of yourself and bye-bye